मेरी भाषा हिंदी भाषा में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम कुछ ऐसे टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जो इतने आसान हैं, इतने कॉमन हैं कि जिनके बारे में हम सोचते ही नहीं हैं कि इनसे भी परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। D S S B का जो दो हज़ार अठारह में पेपर हुआ है उसमें पहले पेपर में जो सामान्य हिंदी आती है, जो सभी सब्जेक्ट के लिए कॉमन होती है, उसमें इन टॉपिक से प्रश्न पूछे गए हैं। हम जानते हैं आजकल हर प्रतियोगी परीक्षा में सामान्य हिंदी से प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर आप विशेष रूप से हिंदी भाषा का अगर पेपर दे रहे हैं, हिंदी भाषा से संबंधित अगर T G T P G T Hindi के लिए पेपर दे रहे हैं, तो वहाँ पर आपकी जो हिंदी होती है वो हाई लेवल की होती है, आपको सब्जेक्ट की जानकारी होनी चाहिए। लेकिन जब हम बाकी सब्जेक्ट की बात करते हैं, जर्नल या सामान्य हिंदी की बात करते हैं, तो जो हमारी छोटी कक्षाओं की हिंदी होती है वहीं से ज़्यादातर प्रश्न पूछे जाते हैं, क्योंकि आपकी सिर्फ हिंदी की जानकारी चेक की जा रही है, आपको डीप नॉलेज है उस सब्जेक्ट की, ये चेक नहीं किया जा रहा। इसकी चेकिंग सिर्फ T G T Hindi, P G T Hindi या हिंदी के पर्टिकुलर जो स्पेशल पेपर्स होते हैं उसी में पूछी जाती है। आज हम जिन topics की बात करने वाले हैं ये topics आपको छठी से लेके आठवीं क्लास की किताबों में मिल जाएंगे। हिंदी की कोई भी किताब आप उठा लीजिए, छोटे बच्चों की किताब, hindivyakaran की किताब आप ले लीजिए, उसमें बड़े आराम से ये टॉपिक आपको मिल जाएंगे। और हम बार बार इन टॉपिक को छोड़ देते हैं कि ये तो हमें आते हैं या फिर इनसे प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। इनको करना इतना आसान है कि अगर एक बार आप रीडिंग भी करेंगे, एक बार थोड़ा सा ध्यान देंगे तो बड़ी आसानी से इन topics को कवर कर सकते हैं। ये कौन से topics हैं, आइए इसके बारे में बातचीत करते हैं। आप कहीं मत जाइएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको काफ़ी कुछ नया सीखने को मिलेगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। ऐसे कौन से topics हैं जिनसे परीक्षाओं में प्रश्न पूछे गए हैं जो इतने आसान हैं कि हमें देखकर ही हंसी आ जाएगी। सबसे पहला टॉपिक है samuhvachishabd, जो हर एक भाषा में आप पढ़ते हैं। इंग्लिश में भी आप पढ़ते हैं, हिंदी में भी आप पढ़ते हैं, संस्कृत में भी आप पढ़ते हैं। samuhvachishabd ये इतने आसान है कि बहुत छोटे बच्चे को हम सिखाते हैं। जो शब्द किसी समूह का बोध कराते हैं उन्हें samuhvachishabd कहते हैं। आपसे परीक्षा में परिभाषा नहीं पूछी जाएगी, आपको कुछ शब्द दे दिए जाएंगे और आपसे पूछा जाएगा कि इन समूह को हम हिंदी भाषा में क्या कहते हैं। कुछ शब्द ऐसे हैं जो बहुत आसान हैं, जो आपको पहले से पता है, लेकिन कुछ नए शब्द आप ज़रूर सीखेंगे जिनके बारे में हमें नहीं पता होता। और जब परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है तो हम बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए जाते हैं और चारों ऑप्शन मिलते जुलते होते हैं, जिससे हमें कन्फ्यूजन होता है और हम ज़्यादातर गलत ऑप्शन पर टिक लगा देते हैं। आइए कुछ उदाहरण देखते हैं। परीक्षा में आपसे पूछा जाएगा टिड्डियों के समूह को क्या कहते हैं, तो परीक्षा में उस समय हमें जो दल शब्द है वो हमारे दिमाग में क्लिक नहीं करता है। टिड्डियों के समूह को हम एक विशेष शब्द से बुलाते हैं, दल।
अंगूरों के समूह को हम सभी जानते हैं, गुच्छा कहते हैं। पर्वतों के समूह को हम श्रृंखला कहते हैं, पर्वत श्रृंखला। तो यहाँ पर भी कभी कभी कंफ्यूजन हो जाता है। कपड़ों का जो समूह होता है उसको हम गठरी कहते हैं। भक्तों के समूह को हम मंडली कहते हैं। लोगों के समूह को हम सभा कहते हैं। लोगों के समूह को हम भीड़ भी कह सकते हैं। फूलों के समूह को हम माला कहते हैं। विद्यार्थियों के समूह को हम कक्षा कहते हैं। धागों या ऊन को हम लच्छी कहते हैं। अब यहाँ पर ऐसे जो शब्द हैं, यहाँ पर हमें बड़ा कंफ्यूजन होता है। कहने को तो बड़ा आसान टॉपिक है, लेकिन कई बार हमारे जो उत्तर होते हैं वो गलत हो जाते हैं। अनाज का ढेर हम सभी जानते हैं। सैनिकों की टुकड़ी होती है। नोट या कागज या ताश की गड्डी होती है। मधुमक्खियों का छत्ता होता है, बड़ा ही कॉमन है, हम सभी जानते हैं। जहाज़ों के समूह को हम बेड़ा कहते हैं। ये भी एक ऐसा शब्द है जो नहीं पता होता हमें। वस्तुओं के समूह को हम भंडार कहते हैं। भेड़ बकरियों के समूह को हम रेवड़ कहते हैं। ये स्थानीय भाषा का शब्द है, लेकिन काफ़ी लोगों को इसके बारे में नहीं पता होता। आइए कुछ और उदाहरण देखते हैं। कुछ उदाहरण बड़े आसान हैं जो हम अपनी आम बोलचाल की भाषा में प्रयोग करते हैं, लेकिन कुछ विशेष उदाहरण आपको यहाँ पर जरूर मिलेंगे। धन का खजाना हम सभी जानते हैं। नक्षत्रों का समूह पुंज कहलाता है, तो यहाँ ऐसे शब्दों में हमें कन्फ्यूजन होता है। पशुओं का समूह झुंड होता है, हम जानते हैं। जूतों का जो समूह होता है उसे जोड़ा कहते हैं। भक्तों की मंडली होती है। फूलों का गुलदस्ता होता है, या फूलों या पर्वतों की माला या श्रृंखला, दोनों ही शब्द हम प्रयोग कर सकते हैं। जहाज़ों के समूह को हम बेड़ा कहते हैं। सेना या टिड्डी का जो समूह होता है उसे हम दल कहते हैं। डाकू या चोरों के लिए एक विशेष शब्द का प्रयोग करते हैं, गिरोह। यहाँ पर भी हमें कंफ्यूजन हो सकता है। धागों के समूह को हम जाल कहते हैं। शब्द भंडार को हम कोश कहते हैं। कोश भी किस प्रकार से लिखा है आप देख सकते हैं। सत्याग्रहियों के समूह को हम जत्था कहते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जो जत्था शब्द है वो हमारे लिए नया होता है, हम इसके अर्थ को नहीं समझ पाते हैं। इंग्लिश ग्रामर में भी हम the words denoting groups पढ़ते हैं, जहाँ पर हम ऐसे शब्दों को देखते हैं जो किसी ग्रुप को डिनोट करते हैं, जैसे bouquet of flowers, bunch of keys, bunch of grapes. तो इस तरह से हर भाषा में इन शब्दों के बारे में हम पढ़ते हैं, लेकिन बड़े आसान टॉपिक होने की वजह से हम इस पर इतना ध्यान नहीं देते। कुछ ऐसे शब्द हमारी परीक्षा में आ जाते हैं जहाँ पर हमारी गाड़ी अटक जाती है। इस टॉपिक को करने में हमें ज़्यादा समय नहीं लगेगा, जस्ट रीडिंग करते ही आपको ये सारी बातें समझ में आ जाएंगी। आप यहाँ पर सारे उदाहरण देख सकते हैं। अगला हमारा टॉपिक है ध्वनि बोधक शब्द। मैंने आपसे पहले ही कहा था इतने आसान टॉपिक है कि आपको हंसी आ जाएगी, लेकिन परीक्षाओं में इनसे प्रश्न पूछे जाते हैं। वर्ड्स डिनोटिंग साउंड, तो यहाँ पर हमसे कभी कभी पशुओं की, जानवरों की, पक्षियों की बोली के बारे में पूछ लिया जाता है, लेकिन हमें जो शब्द होता है हिंदी में, शुद्ध हिंदी में जो एग्जैक्ट शब्द होता है वो परीक्षा में नहीं क्लिक कर पाता।
तो यहाँ पर कुछ बोलियाँ ऐसी हैं जो बड़ी आसानी से हम प्रयोग करते हैं अपनी बोलचाल की भाषा में, लेकिन कुछ शब्द आपको नए ज़रूर मिल सकते हैं। उदाहरण के लिए शेर का दहाड़ना हम सभी जानते हैं। हाथी का चिंघाड़ना, जो चिंघाड़ना शब्द है हो सकता है काफ़ी लोग इसके बारे में ना जानें। गाय का रंभाना कैसे लिखा हुआ है, शुद्ध शब्द पर भी हमें ध्यान देना है। ऊंट का बल बलाना, ये भी नया शब्द हो सकता है। गधा रेकना, भैंस डकारना, कुत्ते का भौंकना बड़ा ही कॉमन है। भेड़ मिमियाना, बैल डकारना, तो बैल और यहाँ पर आप भैंस को देख रहे हैं, दोनों की एक ही आवाज़ है, डकारना। सुअर हुरड़ हुरड़ करना, तो ये नए शब्द हो सकते हैं। घोड़ा हिन हिनाना, ये काफ़ी कॉमन है, हम सभी जानते हैं। बंदर किलकिलाना, परीक्षा में जब ऐसे शब्द हम देखते हैं, ऑप्शन में हम देखते हैं, तो हम ज़रूर कंफ्यूज हो जाते हैं। गीदड़ हुआ हुआ करना, सांप फुफकारना, चीता गुर्राना, बिल्ली म्याऊं म्याऊं बड़ा ही कॉमन है। भालू घर घराना, बकरी मिमियाना आसान है। भोरे या भंवरे का गुंजारना, मेंढक का टर्राना। आइए कुछ पक्षियों की आवाज़ें देखते हैं। बतख का कूंजना, ये ऐसे शब्द हैं जहाँ पर ज़रूर हम कंफ्यूज होते हैं। कौवा कांव कांव करना बड़ा ही कॉमन है, हम सभी जानते हैं। चिड़िया चहचहाना काफ़ी कॉमन है। उल्लू हूँ हूँ करना, हम कंफ्यूज हो सकते हैं। मुर्गा कुकड़ू कू करना बड़ा ही आसान है। कोयल का कूकना या कुहूकना, बाज का चीखना। तो कुछ ऐसे शब्द जरूर हैं जिसमें हमें बड़ा कन्फ्यूजन होता है। कबूतर गुटरगू करना काफ़ी कॉमन है। मक्खियाँ भिन भिनाना बहुत ही कॉमन है। तोता टें टें करना। तो इस तरह के जब ऑप्शन हमें दिए जाते हैं आवाज़ों के बारे में या समूहवाचक शब्दों के बारे में, तो अगर हम थोड़ा सा अभ्यास कर लेते हैं तो इन प्रश्नों को कभी भी गलत नहीं करते हैं। आइए आगे देखते हैं कुछ जड़ पदार्थों की ध्वनियाँ या क्रियाएं किस तरह से होती हैं। अश्रु छलछलाना, बिजली कड़कना, पंख फड़फड़ाना, तोप या बंदूक दनदनाना, घुंघरू रुनझुन करना, गाड़ी छुक छुक करना बड़े ही आसान है। जिह्वा लपलपाना, धनुष टंकारना, टंकार शब्द में हम कंफ्यूज हो सकते हैं। मोटरसाइकिल फटफट करना, गोली सनसनाना, गोली सनसनाना, तोप या बंदूक दनदनाना। तो यहाँ पर आप अंतर देख सकते हैं। दांत किटकिटाना, बादल गरजना, रुपए खनकना, दरवाजा खटखटाना, चारपाई चरचराना, घंटा घन घनाना, पैर पटकना, झरना झरझर करना, हवा का सरसराना, घड़ी का टिक टिक करना, इंजन का भक भक करना, हृदय का धड़कना। तो कुछ कॉमन शब्द है जो हम बार बार अपनी आम बोलचाल की भाषा में प्रयोग करते हैं, लेकिन कुछ नए शब्द जरूर हम देखते हैं। आशा करती हूँ इस वीडियो को देखकर आपका टाइम वेस्ट नहीं हुआ होगा, कुछ नए शब्द आपने ज़रूर यहाँ से सीखे होंगे। चलिए देखते हैं कितने ध्यान से आपने पूरा वीडियो देखा है। आप इन प्रश्नों के उत्तर मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा, मुझे आपके उत्तरों का इंतजार रहेगा।
अगर आपको भी कोई नया शब्द पता है जिन टॉपिक के बारे में आज हमने चर्चा की है तो ज़रूर शेयर कीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते रहिए। धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत धन्यवाद।